नमस्कार, मैं जिगिशा, jigisha's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम green chutney बनाएंगे। ये चटनी आप अलग-अलग कई तरह के पकौड़े या सैंडविच के साथ खा सकते हैं, या ऐसे कितनी भी फरसान है जिसमें आप ये हरी चटनी, green chutney का यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलो बनाते हैं green chutney. यहाँ पर मैंने 250 ग्राम धनिया पत्ती ली है और मैं डंठल सहित ही धनिया पत्ती को यूज़ करूँगी और 2 से 3 बार मैंने इसको पानी से धो लिया है। हरे धनिया को मैंने डंठल सहित ही कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। 4 से 5 हरी मिर्च को पानी से अच्छे से धोने के बाद मैंने इसको इस तरह से कट कर लिया है। ये कच्ची मूंगफली के दाने हैं, ये करी लीव्स, लहसुन, नमक, नींबू का रस और चीनी। 4 से 5 आइस क्यूब है। आइस क्यूब के यूज़ करने से चटनी का रंग हरा ही रहता है, वो एकदम ग्रीन कलर की रहती है, ब्लैक नहीं हो जाती है। यहाँ पर मैंने मिक्सर जार में सींगदाने, लहसुन और करी लीव्स डाल दिया है। इसके ऊपर अब मैं हरी मिर्च डालूंगी, नमक, चीनी और नींबू का रस भी डाल दूंगी। छोटी मिक्सर जार में बहुत ही अच्छे से चटनी पीस जाती है, तो मैं यहाँ छोटे मिक्सर जार का यूज़ कर रही हूँ। तो इसे हम पीसेंगे, धनिया पत्ती हम बाद में ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। यहाँ पर मैंने एक बड़ी जार ले ली है और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आइस क्यूब। अब हमने जो चटनी तैयार की थी वो भी मैं ये बड़ी जार के अंदर डाल दूँगी। ये चटनी बनाने की जार है वो बहुत छोटी है और धनिया पत्ती ज़्यादा है, तो मैं अब सारी सामग्री को ये बड़ी वाली जार, जार के अंदर डाल के ही चटनी तैयार करूँगी। तो सारे धनिया पत्ती को हम इसके अंदर डाल देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने जो आइस क्यूब डाले हैं इसके कारण ये चटनी का कलर एकदम ग्रीन कलर ही रहता है। 2 से 3 दिन तक फ्रिज में भी आप रखेंगे तो भी वो ग्रीन ही रहेगी। चटनी हमारी अच्छे से पीस गई है, आप देख सकते हैं एकदम फाइन चटनी बनके तैयार हो गई है। मैंने छोटी जार में पहले इसीलिए इसको पीसा था क्योंकि छोटी जार में चटनी बहुत ही अच्छे से पीस जाती है। जो बड़ी ड्राई सामग्री होती है बड़ी वाली, जैसे कि मूंगफली के दाने हो या लहसुन, हरी मिर्च, वो सब होते हैं, वो छोटी जार में एकदम फाइन पेस्ट हो जाती है। तो मैंने पहले उसको छोटी जार में इसीलिए पीसा था और बाद में इस मिक्सर जार में पीस लिया। तो आप देख सकते हैं नतीजा कितनी अच्छी सी चटनी पीस के तैयार हुई।
इस चटनी को आप फ्रीज में चार से पाँच दिन तक भी रखेंगे तो इसका कलर चेंज नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर हमने आइस क्यूब डाले थे। तो इसको तुरंत ही फ्रिज में रख दीजिए और जितनी खानी हो उतनी ही इसको निकाल के बाद में तुरंत ही इसको फ्रिज में रख दीजिए। एकदम हरी ग्रीन कलर की ही ये रहेगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये green chutney की रेसिपी कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलो मिलते हैं फिर से नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।